दिल्ली में सरकार और राजिपाल के बीच की खीचतान लगाता जारी है। सुप्रीम कोट के पैसले से दिल्ली में आधिकारियों के तबादलो और प्रशासन एक स्तर के पैसले का आधिकार। हासल कर खुश होने के बाद दिली पर लाए गये अध्या देश के लोकसमा में पास होने से खार खाये बैठे दिली की सियम अर्विन केजरिवाल ने एक बार फेर दिली के उपराज पाल VK सक्सेना को निशाने पढ़ लिया है। साथी उन्होंने दिल्ली में पुलिस की कारिशाली को लेकर भी सवाल खड़ी किये हैं इस लेकर उन्होंने एक ट्वीट भी किया है अपने ट्वीट में अर्विन केजविवाल लेखते हैं दिल्ली में हर रोज अपराद की खबरिया रही है अपराधी बेखॉफ है, जनता का पुलिस पर से विश्वास उठता जा रहा है SG साहब वक्त निकाल कर देखिए कि जनता कितनी दरी हुई है जनता राजनीती नहीं, बलकि काम चाती है, सुरक्षा चाती है LGP के सक्सेना को लेकार, CM Arvind केट जिवाल आगे लिखते है आपको बता दें कि दिल्ली में कुछ दिन पहले ही, शाबाद देरी में एक नाबालिक लड़की की सरयाम चाकू से गोद कर हत्या कर दी गए थी उस जगर्णी वारदात ने सब को हिला कर रख दिया था, आलाकि पोलिस ने तेजी दिखाते वे आरोपी को जल्द ही गिरफतार कर लिया था लेकिन उस संजनी खेज वारदात ने दिल्ली में सुरक्षा वेवस्ता और आपराधिक प्रविती वाले लोगों में डर की कमी को लेकर सवाल खड़े कर दिये थे आपको बता दे कि मुख्यमंतिर एडविन केजरिवाल की ओर से तंज पूर्ण लहजे वाला ये बयान ऐसे वक्त पर सामने आया है जब दिल्ली सरकार और दिल्ली के उपराजिपाल के बीच जारी तकरार करीब करीब अपने चरम पर है दिल्ली सरकार और LJ के बीच आध्यादेश समेट काई मुद्दों पर कानूनी और सियासी खीचतान जारी है यूरियन टेरिटरी होने कितना ते दिल्ली को क्योंकि पूर्ण राज्य का दर्जा हासल नहीं है ऐसे में दिल्ली पूलिस भी दिल्ली सरकार के नियंत्रण में ना होकर केंजी के नियंत्रण में है इस तरह से दिल्ली में सुरक्ष ववस्था का जिम्मा भी उनी के हातों में है दिल्ली में हाली में हुई साक्षी हत्या के मामले में राजनितिक माहौल भी गर्मा उठा है। ऐसे में दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन के जिवाल ने इस पर गहरी चिंता जाहिर करते वे ओपरा जिपाल से इस तरह की आपराधी घटनाओ पर अंकुष लगाने की बात कही है। इन के जिवाल ने दोनों निताओं के खिलाफ के इंदरी एजन्सियों के दूरूपयों का भी आरूप लगाया था।